नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों BSTC college allotment 2023 को लेकर आप सबके लिए इस समय की बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। BSTC college allotment की फर्स्ट लिस्ट इक्कीस हज़ार सीटों में दोस्तों अगले सोमवार को यानी कि कल रविवार के बाद सोमवार को जारी होने वाली है। दोस्तों allotment से पहले दोस्तों आपकी सीटें बढ़ सकती हैं। अपडेट यह है कि 2000 सीटों को लेकर मंजूरी मिल चुकी है बोर्ड की तरफ से दोस्तों, तो ऐसे में आपकी सीटों में बढ़ोतरी की संभावना भी बढ़ चुकी है। दोस्तों राजस्थान में चुनाव हो चुके हैं, नई सरकार बन चुकी है, हालांकि अभी नए शिक्षा मंत्री का नाम सामने नहीं आया है। रिपोर्टिंग कैलेंडर भी दोस्तों आपका साथ में ही जारी किया जाएगा। Cut off से दोस्तों इफेक्ट पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, बीएसटीसी की Cut off का यहाँ पर अगर सीटें बढ़ती हैं तो Cut off में कमी या बदलाव देखने को मिलेगा। दोस्तों बोर्ड अधिकारी की तरफ से कहा गया है, आज ही दोस्तों अपडेट आई है कि बीएसटीसी या पंजीकरण शिक्षा विभाग के द्वारा जो BSTC allotment का रिजल्ट है वो सोमवार को जारी होने की संभावना बताई गई है। सोमवार को जारी हो जाएगा रिजल्ट। पिछले डेढ़ महीने से छात्र इंतजार कर रहे हैं allotment का। 18 अक्टूबर को लास्ट अपडेट आई थी बीएसटीसी को लेकर, उसके बाद से कोई भी अपडेट नहीं आई है। पूरा नवंबर का महीना निकल चुका है दोस्तों, अक्टूबर का भी लगभग आधा महीना और नवंबर में भी, दिसंबर का भी दोस्तों यहाँ पर 10 तारीख तक हो चुकी है, अभी तक allotment जारी नहीं हुआ है। हालांकि छात्र परेशान है, डेली कमेंट आते हैं मेरे को कि सर आप बोलते हो allotment इसी सप्ताह जारी होगा। देखिए मैं अपनी तरफ से नहीं बोलता हूँ, जो बोर्ड की तरफ से ऊपर से अपडेट आती है या न्यूज़पेपर में अपडेट आती है उसी के आधार पर दोस्तों मैं आपको संभावनाएँ बता देता हूँ दोस्तों कि यहाँ तक संभावना है कि allotment जारी हो जाएगा। देखिए अगर आप बात करें तो अब पंजीकरण शिक्षा विभाग के पास कोई भी दोस्तों कार्य नहीं है इस समय। अगर वो चाहें तो जल्दी से जल्दी allotment जारी कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि इससे पहले आपकी यहाँ पर दोस्तों चुनाव थे, आचार संहिता 5 दिसंबर को समाप्त हो चुकी है। अब बोर्ड के पास भी पर्याप्त समय है। लिस्ट अमूमन दोस्तों 5 से 7 दिन का ही समय लगता है, लेकिन जिस प्रकार से देरी की जा रही है allotment में उससे भी छात्र परेशान हैं। हालांकि सोमवार को जारी होने की संभावना है। एक लाख बीस हज़ार छात्रों में से छब्बीस हज़ार छात्रों का ही सिलेक्शन होगा। अगर सीट बढ़ती है तो 2000 छात्र और इसमें चुने जाएंगे। अब सोमवार तक का आपको वेट करना होगा दोस्तों। संभावना ये दे सकते हैं, सप्ताह की शुरुआत में ही अपडेट आ गई थी कि इसी सप्ताह में allotment जारी हो जाएगा। आधिकारिक वेबसाइट पर बोर्ड अधिकारियों की तरफ से कहा गया था, लेकिन अभी तक allotment जारी नहीं हो सका। तो दोस्तों अब सोमवार का वेट करना होगा आपको, उसके बाद ही आपको allotment शायद देखने को मिल सकता है। बाकी जो भी अपडेट आएगी दोस्तों मैं आपको जरूर अपडेट कर दूंगा चैनल के माध्यम से। Cut off पहली लिस्ट की थोड़ी सी अधिक रहेगी, सेकंड लिस्ट में 15 अंक कम हो जाएगी, थर्ड लिस्ट में और कम हो जाएगी और सीटें बढ़ती हैं तो 4 से 5 अंक की गिरावट रहेगी। ये है पूरी जानकारी BSTC college allotment को लेकर। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को शेयर करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।